तो दोस्तों मान लो एक आपको नंबर दे दिया गया है एन, अब उसको सिक्स से डिवाइड करके remainder निकालना है। तो फ्रेंड आपने मान लो इसको बताया कि इसका remainder जो आ रहा है वो थ्री आ रहा है। तो फ्रेंड अब आपसे पूछा गया कि हम यहाँ पे एन किए थे ना, अगर इसकी जगह हम एन स्क्वायर को अगर हम सिक्स से डिवाइड करेंगे तो remainder क्या आएगा। अच्छा स्क्वायर नहीं करना है तो चलिए ठीक है, फिर क्यूब को बता दो, एन क्यूब को अगर सिक्स से डिवाइड करेंगे तो remainder क्या आएगा। अच्छा क्यूब भी नहीं करना है तो चलिए फ्रेंड आप ये बता दीजिए, अगर टू एन माइनस वन को अगर सिक्स से डिवाइड करेंगे तो remainder क्या आएगा। अब आप सोच रहे होंगे अरे ये सब कैसा क्वेश्चन हुआ, ऐसे क्वेश्चन कहाँ आते हैं। तो फ्रेंड आप ये देखिए, ये सब फ्रेंड एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है। अब इन सब में भी तो वही चीज़ पूछा गया है ना कि when n is divided by six the remainder is this, तो when two n is divided by six remainder क्या होगा। इसी तरह यहाँ पे देखिए फ्रेंड, है ना, वही क्वेश्चन है ना। तो ऐसे क्वेश्चंस को हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो फ्रेंड आज इसी वीडियो में हम यही चीज़ डिस्कस करने वाले हैं कि ऐसे क्वेश्चंस को हम सेकेंड्स में कैसे सॉल्व करेंगे फ्रेंड। इसके लिए तो फ्रेंड आपको Pen Paper की भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जब कभी भी हमें कुछ ऐसा क्वेश्चन मिल जाए ना कि एक नंबर रहेगा, उसको किसी नंबर से डिवाइड करके कुछ remainder आया रहेगा, ये तो आपको गिवन रहेगा। उसके बाद आपसे पूछेगा कि उसी नंबर का हम स्क्वायर करें या क्यूब करें या उसमें कुछ मल्टीप्लाई कर दें टू थ्री से, फिर डिवाइड करें उसी नंबर से जिस नंबर से हमने पहले डिवाइड किया था, उसी नंबर से फिर से डिवाइड करें तो remainder क्या होगा। तो फ्रेंड जब भी ऐसा क्वेश्चन दिख जाए ना, आपको कुछ नहीं करना है, आपको बस ये जो remainder है ना इसको देखिए और इसको लिख लीजिए, देखिए मत, लिख लीजिए, ठीक। अब क्या करिए, जो चीज़ आपको नंबर पे करने के लिए बोला गया है ना वही चीज़ आप इस remainder पे करिए। That means यहाँ क्या बोला गया, स्क्वायर किसका किया गया, नंबर का स्क्वायर किया गया ना, तो आप कुछ मत करिए, remainder का स्क्वायर करिए। क्या आएगा फ्रेंड, नाइन। अब नाइन को ही फ्रेंड जिस नंबर से डिवाइड करने को बोला गया ना उससे डिवाइड कर दीजिए। तो यहाँ सिक्स से डिवाइड करने को बोला गया, हमने सिक्स से डिवाइड करके remainder निकाल लेते हैं। तो remainder निकालिए, क्या आएगा, थ्री। तो बस यही फ्रेंड आपका आंसर होगा। हाँ फ्रेंड बहुत सिंपल सा इतना ही है, कुछ नहीं करना है, बस आपको जो चीज़ नंबर पर बोला गया ना वही चीज़ आप remainder पे करिए, आपका आंसर चुटकियों में आएगा, ठीक है ना। तो यही हमारी ट्रिक है। अब चलिए कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं इससे रिलेटेड। जैसे ये क्वेश्चन है ना, तो आप, आप आसानी से कर लेंगे। यहाँ पे क्या है कि हमारा n जो नंबर है उसको सिक्स से डिवाइड किया गया है तो remainder फोर आ रहा है, तो टू एन को सिक्स से डिवाइड करेंगे तो remainder क्या आएगा। तो फ्रेंड जो चीज़ है यहाँ पे टू एन किया गया है तो हम टू remainder कर देंगे, remainder इंटू टू कर देंगे, that is to are कर देंगे। तो हमारा टू remainder क्या है, फोर, तो ये करेंगे क्या आएगा, एट आएगा। अब किससे डिवाइड करना है, सिक्स से, तो अब आप बता ही देंगे ना चुटकियों में कि अगर आठ को सिक्स से डिवाइड करेंगे तो remainder टू आएगा। तो यही आपका आंसर। इसी तरह इसमें करेंगे बहुत आसान है फ्रेंड, सिंपल हम इसको चुटकियों में कर सकते हैं कि नंबर को सिक्स से डिवाइड करने पे इतना मिल रहा है तो स्क्वायर ऑफ the number क्या होगा, तो बस थ्री का स्क्वायर करो, कितना आएगा, नाइन। अब इसको सिक्स से डिवाइड करोगे remainder क्या आएगा, थ्री। अरे ये तो पहला वाला क्वेश्चन था ना, सेम वही है फ्रेंड, लेकिन कॉन्सेप्ट तो क्लियर हो रहा है ना, तो बस यही वाला आपका आंसर है। अब जैसे फ्रेंड यहाँ पे आ गया अब आपको थोड़ा सोचना पड़ेगा कि यहाँ पे क्या करें। यहाँ पे तो सिक्स एन है, स्क्वायर क्यूब तो है नहीं, मतलब एक्सप्रेशन के फॉर्म में आ गया, एक इक्वेशन के फॉर्म में आ गया, तो कैसे करेंगे? तो फ्रेंड कोई टेंशन नहीं है, जो चीज़ वहाँ कर रहे थे ना वही चीज़ यहाँ पे करेंगे। हम वहाँ पे क्या कर रहे थे, जहाँ जहाँ हमारा नंबर एन रहता था वहाँ वहाँ हम नंबर आर रख देते, आर मीन्स remainder रख देते थे, जो remainder पहले आया रहता था। तो वही चीज़ यहाँ पे करो, तो यहाँ हमारा क्या है सिक्स एन माइनस वन है ना, तो हम इसको इस तरीके से लिख दो six R minus one. Friend ये याद करने का तरीका बना लो, जहाँ जहाँ दिखे एन वहाँ वहाँ उसको बदलो आर से, आर से बदल दो, एक्सचेंज कर दो, बस आपका आंसर तो आ जाएगा। तो यहाँ आर हमारा क्या है, थ्री है, तो कुछ नहीं six into three minus one हो जाएगा। अब छह त्रिक अठारह में से एक जाएगा सत्रह, तो हमारा नंबर आ गया सत्रह। अब क्या करना है, इसको आठ से डिवाइड करके remainder निकालना है ना, कुछ मत करो, इसको आठ से डिवाइड करोगे कितना आएगा remainder वन, तो बस यही आपका आंसर। तो सेकंड वाला आपका करेक्ट आंसर। तो है ना फ्रेंड, कमाल की ट्रिक है ना फ्रेंड, आप सेकंड्स में निकाल सकते हैं ना। अब फ्रेंड आप सोच रहे होंगे कि अच्छा ये तो ट्रिक तो हो गई, इसके पीछे का अगर लॉजिक पता चल जाए तो बात बन जाए। तो फ्रेंड क्या दिक्कत है, मैं लॉजिक भी बता दे रहा हूँ ना। तो इसको लिए सबसे पहले इसको साफ करते हैं और चलिए हम लॉजिक देख लेते हैं। तो फ्रेंड इसका लॉजिक भी बहुत सिंपल सा है, जो हमें क्वेश्चन में करने को कह रहा है ना वही चीज़ करते चलो, आसानी से सॉल्व हो जाएगा। जैसे यहाँ पे देखिए क्या बोला, when an integer n is divided by eight leaves remainder three. तो फ्रेंड अगर हम डिवीजन एल्गोरिथम का यूज़ करेंगे तो हमारा एन क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा डिवाइजर that is ये आठ इंटू क्वेश्चन that is भागफल, तो क्या हो जाएगा क्यू। हम मान लेते हैं यहाँ पे क्वेश्चन कुछ नहीं दिया हुआ है तो हम क्यू मान लिया, ठीक, और ये प्लस remainder हो जाएगा थ्री, तो एन जो हो जाएगा हमारा कुछ इस प्रकार हो जाएगा। अब क्या बोल रहा है कि remainder फाइंड करना है जब सिक्स एन माइनस वन को आठ से डिवाइड करेंगे, that is किसको, सिक्स एन माइनस वन को एट से डिवाइड करेंगे। तो फ्रेंड हमारा एन जब इसके बराबर है तो सिक्स एन माइनस वन किसके बराबर हो जाएगा, लिख देते हैं। तो ये क्या हो जाएगा six into eight Q plus three और माइनस वन है ना friend, six n minus one upon में एट, मतलब आठ से डिवाइड करके remainder निकालना है। तो अब इसको सिंप्लीफाई कर लें तो ये क्या हो जाएगा आठ छंग अड़तालीस, तो ये हो जाएगा फोर्टी एट क्यू और ये छह त्रिक अठारह, तो प्लस अठारह और ये माइनस वन तो है ही है, अपॉन में एट, ये हो गया। अब फ्रेंड देखिए ये जो है इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या हो जाएगा सत्रह, that is forty eight Q plus seventeen upon में एट, मतलब एट से डिवाइड करके remainder निकालना है, ये आ गया। अब फ्रेंड हमने पहली या दूसरी वीडियो में ही ये ट्रिक देखी थी कि जब कभी भी नंबर जो है हमारा वो सम या प्रोडक्ट के फॉर्म में रहेगा ना, तो हम पूरा प्रोडक्ट सम करके नहीं निकालेंगे remainder, हम क्या करेंगे इंडिविजुअल का remainder निकाल के उसमें जो चीज़ किया गया रहेगा वही चीज़ कर देंगे। That is यहाँ सम है कुछ नहीं, इसका remainder निकालो और इसका remainder निकालो और बीच में प्लस साइन है ना, प्लस कर दो। तो यही चीज़ हम यहाँ पे भी करेंगे तो हमारा क्या आएगा, इसका अगर remainder निकालेंगे फ्रेंड तो यहाँ क्या है फोर्टी एट इंटू क्यू, और forty eight friend completely divisible होता है एट से, तो इसका remainder तो जीरो आ जाएगा ना, क्योंकि पूरा पूरा कट जाएगा, तो इसका remainder जीरो आ गया। अब इसका निकालेंगे तो इसका निकालने का मतलब है remainder वन आएगा। और यही चीज़ फिर हमने यहाँ पे भी की थी ना, क्या किया था हम सेवनटीन को एट से डिवाइड किया था, वही चीज़ यहाँ पे भी आ गया ना सेवनटीन। तो बस यही ट्रिक है फ्रेंड, तो यही समझ में आ गया ना फ्रेंड आपको लॉजिक क्या है।
कि जो चीज़ हम करेंगे ना एन को, एन के साथ किया गया रहेगा, वही चीज़ आपको आर के साथ करना है, आपका आंसर आ जाएगा। और लॉजिक आप यहाँ से भी देख सकते हैं, लॉजिकल मेथड ये है। और फ्रेंड यही नहीं, अगर आपका स्क्वायर होता तो मान लो जैसे यहाँ पे है ये है ना, तो स्क्वायर करते इसका क्या आता, स्क्वायर ऐसे ही आता, सिक्स इसका क्यू का स्क्वायर हो जाता, प्लस थ्री का स्क्वायर हो जाता, plus two into eight Q into three होता। अब फ्रेंड इसको आठ से डिवाइड करेंगे तो इसमें आठ है तो मतलब ये कंप्लीटली डिविजिबल, इसमें भी एट है तो मतलब ये कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगा। बचेगा क्या ये, और क्या किया गया है remainder का स्क्वायर। तो बात तो वही हुई ना, अगर एन का स्क्वायर कर रहे हैं तो remainder का स्क्वायर करके remainder निकाल लो, तो हुआ ना फ्रेंड। तो यही थी हमारी ट्रिक, ठीक है ना फ्रेंड। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.